और मेरे प्यारे फूडीज़, कैसे हैं आप सब? अगर आप भी स्मोकी paneer tikka घर पर खाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। एक बड़े से बाउल में ना हंग कर लें। अगर हंग कर ना मिले ना तो नॉर्मल दही को कपड़े में थोड़ी देर के लिए लटका दें ताकि उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो घर पर ही मिल जाएगा नहीं आपको भी हंग कर। तो नमक, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और चाट मसाला, गरम मसाला, कस्तूरी मेथी साथ ही ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच बेसन। पहली टिप आपको बता रही हूँ, बेसन को रोस्ट करके ऐड करना है। फूड कलर टोटली ऑप्शनल है, मार्केट में डलता है इसलिए मैंने ऐड कर दिया। और मस्टर्ड ऑयल को पहले मैंने अच्छे से गर्म कर लिया था, उसमें धुएँ उठाए थे, फिर उसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर आने के बाद ऐड कर दिया है। बैटर रेडी कर लेंगे। बैटर रेडी करने के बाद कैप्सिकम, टमाटो, अनियन, पनीर सारी चीज़ों को क्यूब साइजेस में कट कर लिया था मैंने। अब हल्के हाथों से आपने क्या करना है, कोटिंग करनी है। ये स्टेप आपने बहुत ही पेशेंस के साथ करना है, अगर जल्दबाजी करोगे तो पनीर जो है ना वो टूट जाएगा। फिर 10 से 15 मिनट के लिए इसको रेस्ट के लिए रखेंगे, पनीर को मैरिनेट होने देंगे। तो इसमें मैंने स्मोकी फ्लेवर के लिए कोयलों को अच्छे से गर्म कर लिया था और उस पर एक से दो ड्रॉप ऑयल की डाली, उस जैसे ही धुआं उठने लगा उसको ढककर कवर कर दिया। पंद्रह मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर ना ये मैंने वुडन स्टिक ली थी, मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएंगी। इसके अंदर एक टमाटर, एक प्याज, एक पनीर, फिर शिमला मिर्च, इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप रिपीट करते जाएंगे और जितना आपको चाहिए आप एक स्टिक में अच्छे से लगा लें। ये देखिए, तो ये स्टिक रेडी हो चुकी है। इसी तरीके से मैंने और भी स्टिक तैयार की है। यहाँ पर मैंने नॉर्मल पैन ले लिया है, ग्रिल पैन, आप चाहें तो नॉन स्टिक पैन भी ले सकते हैं। इस तरीके से आप क्या करें, एक के बाद एक स्टिक रख दें और उसको धीमी धीमी आंच पर हम पकाएंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम है। जैसे ही एक साइड से थोड़ा सा होने लगेगा तो सिक जाएगा तो दूसरी तरफ से इसको टर्न कर देंगे। और ये देखिए इस तरीके से घुमा घुमा कर आपने इसको अच्छे से सेक लेना है। बीच बीच में ऑयल ब्रश करेंगे जिससे इसका टेक्सचर और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए एक साइड से हो चुका है तो मैं इसको पलट रही हूँ और घुमा घुमा कर इसको अच्छे से सेकेंगे। फिर हम क्या करेंगे, बिल्कुल मार्केट जैसा टेक्सचर आए इसलिए मैं डायरेक्ट गैस के ऊपर रखूँगी ताकि इसके ऊपर अच्छे से ग्रिल मार्क आ जाए। ये देखिए, आप चाहें तो डायरेक्ट गैस पे भी सेक सकते हैं, लेकिन अगर पैन में सेकेंगे फिर गैस पर सेकेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसमें कोई कच्चापन आपको नहीं लगेगा। तो इस तरीके से मैं सारी स्टिक को सेक लूँगी और लास्ट में आप लुक और टेक्सचर तो देख ही सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग बनकर तैयार हुआ था। अगर आपको भी पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.